पाकिस्तान में पेशावर की एक जेल में बंदेक 30 साल के भारतिय कैदी पर खाल के महीनों में जेल के अन्य कैदियों ने तीन बार हमला किया इस वेक्ति को एक सैन्य अदालत ने इस साल फर्जी पाकिस्तानी पहचान पत्र रखने का दोशी ठहराया था भारतिय कैदी के वकील ने शुक्रवार को अदालत को ये जानकारी दी मुंबई निवासी हामीद नेहल अंसारी को 2012 में अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में अवैध तरीके से प्रवेश करने के आरोप में गिरफतार किया गया था वो वहां कथित तौर पर एक लड़की से मिलने गया था जिससे उसकी ऑनलाइन दोस्ती हुई थी पेशावर केंद्रिय कारागार में साथी कैदियों द्वारा किये गए हमले में उसे चोट भी आई है आपको बता दे कि मुंबई के रहने वाले हामिद नेहल अंसारी को 2012 में अफगानिस्तान के रास्ते पाकिस्तान में अवे तरीके से प्रवेश करने के आरोप में गिरफतार किया गया था